हेलो फ्रेंड्स, मैं Nigamananda Sahoo, welcome back to my channel. आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे पाँच कौन सा ऐसा मिस्टेक जो Avoid करना चाहिए 2023 में आपको, इसके बारे में पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे। sip तो आपको पता ही होगा, sip क्या होता है, कैसे करना होता है, सारा चीज़ आपको पता ही होता है। रिटर्न्स भी क्या मिलते हैं वो तो आपको पता ही होता है, क्योंकि ये इक्विटी mutualfunds जो होते हैं सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाली म्यूचुअल फंड स्कीम्स होते हैं, जहाँ पर आपको अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले आपने अगर मेरे चैनल पर अगर पहली पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हम ऐसे ही content mutual fund related, SIP related content provide करते हैं जो आपको बहुत फ़ायदा देगा। मैं कौन-कौन से मिस्टेक्स, जो पांच मिस्टेक्स आपको Avoid करना चाहिए। पहला जो है शॉर्ट टर्म sip। आप अगर sip शुरू कर रहे हैं एक गोल के साथ शुरू करिए, जैसे कि आपका फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए, जैसे रिटायरमेंट प्लानिंग हो, या तो आपका एक मकान लेना हो, या तो चाइल्ड का एजुकेशन के लिए, ये एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग होता है। तो उसके लिए sip की थ्रू अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो एक डिसिप्लिन वे में इन्वेस्टमेंट किया जाता है, तो आसानी से आप अपना लॉन्ग टर्म गोल हो चाहे शॉर्ट टर्म गोल हो उसको आसानी से आप फुलफिल कर सकते हैं। सो sip का टर्म अगर अगर पाँच साल की बजाय अगर एक साल या दो साल रखेंगे, क्योंकि हमने इससे पहले भी बताया है अगर मिनिमम टर्म कितना होना चाहिए, पाँच साल या उससे एबव अगर होता है तो इक्विटी mutual fund scheme में अच्छा खासा रिटर्न मिलता है। तो आपने अगर शॉर्ट टर्म के लिए छः महीना एक साल के लिए करेंगे तो उसमें आपको वो रिटर्न देखने को नहीं मिलेगा। sip में आप, आप अगर छः महीना एक साल के करते हैं तो इसमें नेगेटिव रिटर्न भी देखने को मिल सकता है। तो ज़्यादातर लोग जो नए इन्वेस्टर्स होते हैं छः महीना एक साल के लिए रिटर्न देखते हैं, वो बोलते हैं नेगेटिव रिटर्न दिया है, तो इसके बाद ये बंद कर देते हैं। तो ऐसा मिस्टेक Avoid आप जरूर करें। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, all schemes in one mutual fund scheme, one mutual fund house. जैसे कि कई सारे mutual fund schemes, कोई कई सारे म्यूचुअल फंड हाउसेस हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई बड़े बड़े जो हाउसेस है, ICICI, HDFC, SBI, ये बड़े बड़े जो म्यूचुअल फंड स्कीम हाउस है। इनमें अगर कोई भी स्कीम अगर आप बाई करते हैं, एक से ज़्यादा बाई करते हैं, तो एक पर्टिकुलर हाउस से, फंड हाउस से बाई ना करें, क्योंकि अगर कुछ प्रॉब्लम अगर आ जाता है फंड हाउस की तरफ से तो सारे स्कीम अंडर परफॉर्म कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, sip को कैंसिल नहीं करना चाहिए जब मार्केट नीचे होता है। जैसे कि आपने देखा होगा दो हज़ार इक्कीस में कोरोना काल में, या 2008 की बात करें ग्लोबल मेल्टडाउन जो हुआ था, तो वहाँ पे क्या हुआ था, market next one year two year में जो मार्केट गिरा था उससे ज़्यादा रिटर्न दिया था। सो, इसीलिए मार्केट में जब गिरता है तभी sip को बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें रूपी कॉस्ट का एवरेजिंग आपको बेनिफिट मिलता है, रूपी कॉस्ट एवरेजिंग का, जहाँ पे जितना मार्केट नीचे गिरेगा उस हिसाब से का यूनिट्स आपके बढ़ जाएंगे। आपको हम रूपी कॉस्ट एवरेजिंग का एक सेपरेट वीडियो बनाया है, वो चेकआउट कर सकते हैं। इसमें क्या होगा कि दस रुपये का जो एनएवी मिल रहा है, तो अगर मार्केट गिर जाता है तो आपको नौ या आठ रुपये मिल जाएगा। तो अगर लॉन्ग टर्म में आप sip में बने रहते हैं तो आपको रूपी कॉस्ट एवरेजिंग का मिल जाता है, यानी निचले स्तर पे आपको मिल जाएंगे। जैसे मार्केट ऊपर जाता है तो आपका रिटर्न अच्छा देखने को मिलेगा।
सो नेक्स्ट पॉइंट की बात करें लो अमाउंट एसआईपी। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, एसआईपी पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये के लिए करते हैं, जो रिटर्न के हिसाब से देखें लॉन्ग टर्म में आपको इतना कॉर्पस नहीं बनाएगा। तो आपका अगर सैलरी एटलीस्ट अगर पचास हज़ार रुपये है, बीस परसेंट तक आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, दस से बीस परसेंट तक। अगर आपका पचास हज़ार सैलरी है तो पाँच हज़ार से दस हज़ार तक आप एसआईपी कर सकते हैं, क्योंकि उसमें आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा बेनिफिट मिलेगा, रिटर्न भी अच्छा तगड़ा देखने को मिल सकता है उस एसआईपी के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें not doing step up SIP. जैसे जैसे हमने आपको बताया कि एसआईपी एक रेगुलर इंटरवल पे, रेगुलर टाइम फ्रेम पे होता है और रेगुलरली आपको इन्वेस्टमेंट करना होता है हर महीना। जैसे जैसे आपका सैलरी बढ़ती जाती है उस हिसाब से आपका एसआईपी अमाउंट भी बढ़ाना चाहिए, क्योंकि स्टेप अप एसआईपी अगर करते हैं तो आप इसमें ज़्यादा बेनिफिट उठा सकते हैं, ज़्यादा रिटर्न मिल सकता है। जैसे जैसे आपका सैलरी बढ़ती है उस हिसाब से आप अपना एसआईपी अमाउंट बढ़ा दीजिए। सो कुछ लोग, जो ज़्यादातर लोग ये नहीं करते हैं तो इसमें आपको ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिल पाता है, जो ऑप्टिमाइज रिटर्न इसमें नहीं मिल पाता है, तो इसीलिए ये स्टेप अप एसआईपी आपको करना चाहिए। सो एसआईपी करते वक्त ये पांच चीज़ें आपको Avoid करना चाहिए, लॉन्ग टर्म में बने रहना चाहिए, क्योंकि आपको कंपाउंडिंग बेनिफिट मिलता है एसआईपी के अंदर। आप जब लंबे समय के लिए बने रहते हैं तो ये पांच चीज़ें आप Avoid करें जब एसआईपी करते हैं। तो आपको अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ मेरे को इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching, मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।